हेलो welcome guys, मैं हूं मंजय और आज हम लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका नाम है a letter to God. A letter to God class 10th English का Chapter 1 है, जिसमें उसका जो Difficult word meaning है उसको आज हम लोग विस्तार से देखने वाले हैं। तो गाइज आइए शुरू करते हैं। गाइज यदि फर्स्ट word meaning की अगर बात की जाए तो वो है इंटायर। इंटायर का मतलब होता है कंप्लीट होना। कंप्लीट को अगर हिंदी में अगर देखा जाए तो क्या बोल सकते हैं हम लोग, पूर्ण होना, है ना। सेकेंड चीज़ है जिसको बोल सकते हैं क्रेस्ट। क्रेस्ट का मतलब होता है टॉप ऑफ अ हिल, मतलब जो पहाड़ियाँ होता है उस पहाड़ियों का सबसे जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं क्रेस्ट। इसको हिंदी में बोलते हैं चाहे तो शिखर बोलते हैं या फिर चोटी बोलते हैं। थर्ड क्या बोल सकते हैं, हार्वेस्ट, है ना। हार्वेस्ट का मतलब होता है फसल। फसल ऐसा फसल जो सीजनली उगाया जाए, है ना। इसके बाद होता है डाउनपोर। डाउनपोर का मतलब होता है हेवी रेन। हेवी रेन कब होता है, जब मूसलाधार वर्षा होती है, ठीक है। इसके बाद होता है थ्रू आउट। थ्रू आउट का मतलब होता है ऑल थ्रू। ऑल थ्रू का मतलब बोल सकते हैं हम लोग लगातार, है ना। इसके बाद है इंटीमेटली, है ना। इंटीमेटली का मतलब होता है थ्रूली। थ्रूली का मतलब पूरी तरह से, ठीक है। इसके बाद है प्रिडिक्ट। प्रिडिक्ट का मतलब होता है से इन एडवांस। से इन एडवांस का मतलब होता है जो भविष्यवाणी करता है, है ना, यानी कि इसका मतलब हो गया भविष्यवाणी करना, ठीक है। इसके बाद है एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन का मतलब होता है भाव, है ना, मतलब उसका क्या भाव है, उन्हें बोल सकते हैं एस्पेक्ट ऑफ फेस, ठीक है। इसके बाद है रिगार्डेड। रिगार्डेड का मतलब होता है लुक्ड क्लोजली, इसका मतलब है कि ध्यान से देखा, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। फिर क्या चीज़ बोल सकते हैं, कॉन्शियंस, है ना। कॉन्शियंस का मतलब होता है मोरल सेंस ऑफ लाइट या moral sense of right wrong, है ना, मतलब गलत भी सही भी, क्या मतलब जो सेंस क्या बोलता है, इसका मतलब अंतरात्मा, है ना। इसके बाद है स्टिल। स्टिल that means क्या होता है, इवन इन दिस, या फिर बोल सकते हैं that time, मतलब अभी भी, है ना। इसके बाद है बॉस। बॉस का मतलब होता है पर्सन इन अथॉरिटी, जिसको बोल सकते हैं अफसर लोग जो होते हैं उसको बोला जा सकता है।
और क्या बोल सकते हैं हम लोग, कैरियर, है ना। कैरियर का मतलब होता है प्रोफेशन, प्रोफेशन का मतलब होता है जो व्यवसाय होता है उसको बोला जाता है। फिर इसके बाद सब बोल सकते हैं एनिबल, है ना, उसके अमिएबल, अमिएबल का मतलब होता है काइंड हार्टेड, है ना, यानी कि जो दयालु हृदय वाले होते हैं उसको बोलते हैं। फिर इसके बाद बोल सकते हैं क्या, टैप, टैप का मतलब होता है थप थपाना, है ना, क्या थप थपाना, इसको और क्या बोल सकते हैं, गिव लाइट या क्विक ब्लो भी बोल सकते हैं। इसके बाद होता है कॉन्टिनेंट, है ना, या फिर बोल सकते हैं कंटिनेंट भी बोल सकते हैं। कंटिनेंट का मतलब होता है रिमार्क, रिमार्क का मतलब होता है टिप्पणी करना, ठीक है। इसके बाद है कोरेस्पॉन्डेंस स्टक, है ना, इसका मतलब होता है पत्र व्यवहार, बात समझ में आ रही है। इसके बाद है आपका यहाँ पे दो वर्ड है, सेक, सेक का मतलब होता है हिलाना या फिर इसके बाद होता है कमजोर करना, ठीक है। फिर है इसके बाद गुडविल, है ना, गुडविल का मतलब होता है फ्रेंडली फीलिंग या जिसको बोल सकते हैं सद्भावना। यहाँ तक बात समझ में आ रही है गाइज। यदि नेक्स्ट Word Meaning की अगर बात की जाए तो हम लोग देख सकते हैं ड्रैप्ट, है ना, ड्रैप्ट का मतलब होता है ढका हुआ, ठीक है। इसके बाद है आप बोल सकते हैं कर्टेन, कर्टेन का मतलब होता है कवर या उसके ऊपर जो आवरण होता है, है ना। इसके बाद है हिल स्टोन, है ना, हिल स्टोन्स का मतलब होता है ओले, है ना, जो बारिश के समय जो पत्थर बरसते हैं उसको बोलते हैं ओले। फिर इसके बाद है रिजम्बल, है ना, रिजम्बल का मतलब होता है बी सिमिलर, that means शक्ल का मिलना, है ना। फिर इसके बाद है एक्सपोजिंग, एक्सपोजिंग का मतलब होता है खुला छोड़ देना या फिर उसको उघाड़ कर छोड़ देना, ठीक है। और इसके बाद है आपका फ्रोजन, है ना, फ्रोजन आपका फ्रीजिंग से शब्द आया है, फ्रीजिंग का मतलब होता है जमा, है ना, जमना बोल सकते हैं। और फ्रोजन का मतलब उसका थर्ड फॉर्म बोल सकते हैं, तो क्या चीज़ है, तो जमे हुए, ठीक है। इसके बाद है आप बोल सकते हैं पियर्स, है ना, पियर्स का मतलब क्या होता है, मोती। फिर इसके बाद है रिमेन, रिमेन का मतलब होता है स्टिल प्रेजेंट, that means क्या बोल सकते हैं, शेष रहना, ठीक है। और एक है प्लॉग, प्लॉग का मतलब होता है एक बीमारी या जिसको विपत्ति बोल सकते हैं, है ना। फिर है आपका लो, लोकस्ट, है ना, लोकस्ट का मतलब होता है टीडी। इसके बाद है सोलारिटी, सॉरी यह है सॉलिटरी, सॉलिटरी का मतलब होता है अकेला, ठीक है। एक है अपसेट, अपसेट का मतलब, मतलब होता है वरीड या बोल सकते हैं ट्रबल, ट्रबल का मतलब होता है परेशान, ठीक है। फिर है इसके बाद गुडविल, गुडविल का मतलब होता है जिसको बोल सकते हैं सद्भावना, ठीक है। इसके बाद है अस्टक, अस्टक का मतलब होता है दृढ़ निश्चय, यहाँ तक समझ में आ रही है बात। फिर है रिसोल्यूशन, रिसोल्यूशन का मतलब होता है पक्का इरादा। फिर है सैलरी, सैलरी that means क्या, पे, है ना, या फिर बोल सकते हैं वेतन। फिर है ऑब्लाइज्ड, ऑब्लाइज्ड का मतलब होता है मजबूर होना।
ठीक है। इसके बाद है कैरिटी, है ना, या फिर चैरिटी बोल सकते हैं, मतलब इसका मतलब होता है उदारता या फिर दया। फिर है कंटेन, कंटेन मतलब होता है में होना या रखना, ठीक है। इसके बाद है सिग्नेचर, सिग्नेचर दैट मीन्स हस्ताक्षर होता है। हैंडेड हो गया, हैंडेड मतलब दिया, ठीक है। इसके बाद है एक्सपीरियंसिंग, है ना, एक्सपीरियंसिंग का मतलब होता है महसूस करना, ठीक है। इसके बाद है कॉन्टेंटमेंट, है ना, कॉन्टेंटमेंट का मतलब जो होता है वह होता है संतुष्टि। इसके बाद है आप देख सकते हैं प्रीफॉर्म है, प्रीफॉर्म नहीं इसको परफॉर्म बोलते हैं। परफॉर्म का मतलब होता है करना, दैट मीन्स क्या, डू. बात समझ में आ रही है गाइज। इसी प्रकार से हम लोग देख सकते हैं नेक्स्ट जो Word Meaning है वह है इंस्ट्रक्ट, है ना। इंस्ट्रक्ट का मतलब होता है टीच या इन्फॉर्म करना या सिखाना या फिर बोल सकते हैं बताना, ठीक है। डीड, डीड का मतलब होता है एक्ट, है ना, एक्ट का मतलब हुआ कार्य। यहाँ तक तो बात समझ में आ रही है। और इसी प्रकार से और भी हम लोग Word Meaning देख सकते हैं, वो है जिसको बोल सकते हैं स्लाइटेस्ट, है ना। स्लाइटेस्ट का मतलब होता है बहुत ही छोटा, बहुत ही कम, वेरी लिटिल, है ना। इसके बाद है कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस का मतलब होता है विश्वास, ठीक है, जिसको फैथ भी बोल सकते हैं। इसके बाद है डेनी, डेनी का मतलब होता है से नो या फिर रिफ्यूज़ करना। रिफ्यूज़ दैट मीन्स क्या होता है, इनकार करना, ठीक है। इसके बाद है रिंकलिंग, है ना। रिंकलिंग का मतलब होता है हैव रिंकल्स, मतलब जो झुर्रियाँ होता है, झुर्रियाँ होना, ठीक है। इसके बाद है ब्रो, ब्रो का मतलब होता है माथा, ठीक है। कॉस्ट, कॉस्ट तो पहले से जानते हैं भाई, वो क्या चीज़ होता है, मेड या फिर बनाया, ठीक है। एफर्ट, एफर्ट का मतलब होता है प्रयत्न करना, मतलब बार बार कोशिश करना। फिर, फिर इसके बाद है एक्सप्रेस, है ना। एक्सप्रेस का मतलब होता है सो बाय वर्ड, है ना। इसका मतलब होता है व्यक्त करना, किसी चीज़ को व्यक्त करना, मतलब उसको एक्सप्रेस कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं, लीक, है ना। लीक का मतलब क्या चीज़ होता है, पास द टंग ओवर, है ना, या फिर अंडर भी बोल सकते हैं, जिसको बोल सकते हैं चाटना। यहाँ तक समझ में आ रही बात। नेक्स्ट Word Meaning की अगर बात की जाए तो वह है अफिक्स, है ना। अफिक्स का मतलब होता है लगाना, दैट मीन्स फिक्स करना या फास्टन, ठीक है। इसके बाद है ब्लो, है ना। ब्लो का मतलब होता है हार्ड स्ट्रोक विथ फिस्ट, है ना, या फिर ईटीसी बोल सकते हैं, प्रहार। यहाँ तक समझ में आ रही है बात। इसके बाद है सिंस, सिंस का मतलब होता है बिकॉज, बिकॉज दैट मीन्स क्या बोल सकते हैं, क्योंकि, है ना। फिर इसके बाद है मेल, है ना। मेल का मतलब होता है पोस्ट करना, मतलब जिसको बोल सकते हैं डाक, है ना। बंच, बंच का मतलब होता है गैंग या फिर ग्रुप बोल सकते हैं, दैट मीन्स क्या उसको बोल सकते हैं समूह, है ना। इसके बाद होता है क्रुक, क्रुक का मतलब होता है रग या फिर बोल सकते हैं स्विंडलर, स्विंडलर का मतलब होता है ठग या फिर धोखेबाज को बोलते हैं। यहाँ तक तो समझ में आ रही बात।
गाइज, इस वीडियो में हम लोगों ने A Letter To God का जो Difficult word meaning है उसको देखे हैं, है ना। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वह इसी चैप्टर का जो क्वेश्चन आंसर होगा, चाहे वह शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हो, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हो या very long answer type question हो, उसको देखेंगे। ठीक है, तो गाइज आई होप कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक किया कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर दिया कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।